कि फॉर्स नाइट फेलिवर पार्ट टीन कि इसमें भी आप से में बात करने वाला हूं मेरा नाम है डॉक्टर दीपक क्याएकर मैं मनोविकार सेख्ष्रोग संभून दता वेसमुगी तग्यों महाराष्ट्र में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूं तो फॉर्स नाइट फेलिवर पार्ट टीन है जब हमारे पास में ऐसे कपल आते हैं कि जो बोलते कि हमको फॉर्स नाइट का फेलिवर हुआ तो इसमें एक चारपाच अलग अलग प्रकार है कैटेगरी है कुछ लोग ऐसे है कि फॉर्स नाइट के पहले ही हमारे पास में आते है उनको बोलते early bird और हमारे पास में आके पहले जानकारी लेंगे पूछताज करेंगे क्या करना जरूई है क्या precaution लेना है तो फर्स night के पहले आके सब मतलब समस्या का समधान करेंगे और वो successful हो जाते है तो उसमें कोई दूसरे दिन आ जाएंगे और पूछेंगे क्या करना और वो इलाज कर लेंगे और अच्छा हो जाएगे फिर तीसरा category जो है उनको fertility concern तो fertility concern मतलब बच्चे नहीं हो रहे है क्योंकि हमारे समाज में क्या है हमारे culture में ऐसा समस्कार कि एक देर साल तक रुखते है शादी के बाद में बच्चे होए ने फिर किलबिल किलबिल चलो जाते कि बच्चे क्यों नहीं हो रहे है उनको वैसा sex में कोई interest नहीं है बोलते है एक बार भी sex हो गया तो भी चलता है मगर भी लोग बोल रहे है इसलिए हम को कांटेक्ट करना जरूरी है और हमको बच्चे होना जरूरी है इसलिए वह आते रहते है तो वह बीस तीस्ते का लोग जो बच्चे नहीं होरे करके आ रहे एक्च्यली उनको रहता है first night problem उनको contact होआ नहीं रहता कभी भी और फिर इसलिए बच्चे नहीं होते है पिर बैन भाई जैसे रहते हैं बोले एक ना दिन वंडे सम्डे ऐसा आजाएंगा कि जी दिन अच्छे हो जाएंगे और वो उनको कोई किसी को इतराज भी नहीं है ना हस्बंड को है ना वाइफ को है पांचवा के टिकरी जो है जो हमारे पास में आता है कि अभी हमारे से होने रहा है सक्सेस्फुल नहीं है हमने कोशिए कि हमको डाइवर्स होना है तो उसके लिए क्या करना चाहिए बोलते हम बोलते वकिल के पास में हमारे पास में क्यों है डाइवर्स होना है तो इसमें करना क्या है? एक तो pre-marital counseling होना ज़रूरी है और pre-marital counseling अधि हर एक कपल का होता है और उनको ईद्री sex education हम देते है उनको अधिकृत scientific किताब sex के उपर जैसा मेने पहले बता है कि मेरे आननधी बयवायक जैसी किताब है ऐसी किताबे लोग पढ़ते है scientific medical books कि जिसमें उनको sex education मिलता है तो उसमें problem solve हो जाएंगा पहले ही होने के पहले फिर दूसरा है कि जब हमारे पास में आते हैं तो हम उनको पूछते हैं कि आपको हस्त में उनके बारे में कुछ गलत फेमिया है क्या तो हम दूर करते हैं उनको education देखे पॉर्नोग्राफी पॉर्म्स देखते हैं उसमें गलत फेमिया blue films के देखने के बाद में उनके दिमाग में गलत फेमिया है कि लिंक का साइज इतना होना चाहिए मेरा तो इतना नहीं है फिर इसलिए में फेल हो जाओंगा बगर बगर काफी सारा उनका रहता है कि एक act जो है वो आदा घंटा चलना चाहिए एक घंटा चलना चाहिए फिर उसके दिमाग में उसके बारे में कुछ गलत फेमिया है फिर हम उनको पूछते कि वह आपने प्रोस्टिटूट वेश्चा के साथ में कभी सेक्स क्या होगा है तो उसकी जानकारे लेते हैं वहाँ फेल हो गए तभी भी फेल हो जाएंगे तो वो देखना चाहिए सेक्स विद गर्फरेंट वो कहा हुआ है कितने बार किया हुआ है तो ऐसे हम पूरी जानकारी ले लेते है पूरी हिस्ट्री लेते है और फिर हिस्ट्री लेने के बाद में फिर हम और कुछ हिस्ट्री जो लेते हैं उसमें वो है कि जब आप फिर्स्ट नेट में फेल हो गए तो privacy थी क्या कुछ कुछ समाज में तो हमने यह देखा है कि privacy रहती नहीं है छेद रहता है दरवाजे को और वहां से देखते कि इनकी first night होई की नहीं हुई बुजरुक लोग देखते हैं और वो certify करते हैं कि first night successful होई की नहीं हुई तो privacy थी की नहीं थी या फिर पड़दा था एकी कमरा है एक कमरी में उनको पड़दा डालके बीच में उनको एक अलग जगह दे देते हैं इसमें उनको privacy बिल्कुल रहती नहीं हमेशा डर रहता कि कोई आएंगा कुछ देखेंगा तो वैसा था कि एक कमरा था अलग सा वह है first night में कौन सी जगह आपने किया फिर ठके वे थे क्या क्योंकि दिन भर शादी की शादी के functions चालू है late night reception चालू है और उसके बाद में फिर रात में संपर्क आने वाला है तो दिन भर मतलब पहले दो दिन से ही मतलब वो शादी के सब मतलब क्यों फंक्शन है उसमें busy है और आदमें ठके वे इंट्रेस्ट नहीं अभी इसलिए हो नी रहा है उनको भी नीन चाहिए फिर कंडों का वापर किया था कि नहीं किया था बच्चा नहीं होना चाहिए इसलिए कोई contra safety का वापर किया था कोई गोलियां खाई थी मतलब यह सब उनका पूरा पूरा हिस्ट्रि के तरफ से कि वे उसको tough highman है मतलब योनी में जो highman रहता नहीं पर्दा रहता वो बहुत कड़क है tough है इसके वज़े से intercourse नहीं हो पा रहा है या भजय है इसमस है मतलब योनी में तकलिव है दर्ध होता है और वहां सूजन आई हुई है तो उसके वज़े से पूरी history जब ह है depression है और उसके लिए वो उनका successful नहीं हुआ तो उनको anti anxiety drug देते जिससे उनका tension कम हो जाएगा धिमाग का tension कम हो जाएगा मैं हमेशे बोलता हूं कि उपर tension रहेंगा या नीचे tension रहेंगा उपर relax है तो नीचे tension रहेंगा उपर tension है तो नीचे relax रहेंगा तो उपर का tension निकाल पैपे फिरिंद का injection देते हैं ताकि वो injection से काफी सरा tension आता है एक बार दो बार उसको confidence आगया लड़के को किने मैं कर सकता हूं बाद में फिर injection की गोली की कोई जरुद नहीं हो दिया बाद में फिर उसक्सेस्फुल कर सकता है तो इस तरह का management होता है वास्थायन में तो यह फोर प्ले करना और फिर दसफे बारावे दिन एक्चुली सेक्स करना मैं भी मेरे इसमें बोलते रहता हूं कि समझे मेरे पास में कपल आता है अभी ऐसा करो भी पांची दिन अभी आप काम ही मत करो कुछ नहीं करना है सिर्फ साथ में सोने का है काम खेड़ा करने की है four play करने का해요 और करने का Teams यह नहीं जब मैं यह बोलता हूं intercourse आपको करना ही नहीं है sex करना ही नहीं है साथ में सुने का है तो दूनों का दिमाग का pressure पहले कम हो जाता है कि आपने को करना नहीं है performance करना नहीं अक्सर 90% लोग मेरे पास में आते बाद में कि आपने बोला था करना नहीं है मगर हम खेलते रहे और खेलते खेलते कब हमने कर लिया हमको पता ही लगा नहीं tension दूर हो गया क्योंकि करना नहीं है performance anxiety वो नहीं थी सिर्फ खेलना था उसमें कब हो गया पता ही नहीं चला और हम successful हो गया तो इसका management होता है जो यह लोगों को share करो कि लोग यह बातचीत बाहर करते नहीं है तो आपके groups में fellow लोगों को बताओ क्यों इसकी चर्चा होते नहीं है और लोगों गलत फेमी मिलती है येलो बुक्स के ये यूट्यूब में जो कोई फालतू वीडियो रहते है वहां से या फिर पॉन से तो यह आप अधिकरूत लोगों को यह वीडियो शेर करेंगे उनको scientific knowledge मिलेंगा तो यह problem काफी हल तक काफी हाथ तक हल हो सकता है आपको यह वीडियो अच्छा लागा तो यह सब्सक्राइब करो शेर करो बेल आइक होना तो उसके पर क्लिक करो ताकि मेरी वीडियो की नुडिविजिन आपको जल से जल पहले बार आ जाएंगे वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्य ठीक यह वेरी मुट